ये मज़ेदार gobhi aloo की सब्ज़ी आज हम बनाएँगे प्रेशर कुकर में। बिल्कुल फटाफट से बनके तैयार हो जाएगी। समय हमारा बहुत बचेगा इसमें और जब बन के तैयार होगी तो बिल्कुल हलवाई जैसा टेस्ट जैसे बाहर की सब्ज़ी में मिलता है ना आपको, जिसके साथ आप पूरियाँ खाते हैं, बिल्कुल वही ज़बरदस्त टेस्ट मिलेगा आपको। बहुत कम समय में बन जाती है तो एक बार आप इस रेसिपी को ज़रूर बनाएँ। तो सबसे पहले मैंने यहाँ पे ले लिया है एक बड़ा गोभी का फूल और उसके इस तरीके से बड़े-बड़े टुकड़े करके धो लिया है अच्छे से। तीन मैंने आलू ले लिए हैं, उन्हें छील करके अच्छे से धो लिया है और मीडियम साइज़ के आलू के दो टुकड़े कर दिए हैं। आलू और गोभी को करना है थोड़ा सा फ्राई। उसके लिए मैंने प्रेशर कुकर में ऐड किए हैं दो से तीन बड़े चम्मच ऑयल के। ऑयल गर्म हो चुका है। ऑयल के गर्म होते ही मैंने यहाँ पे ऐड कर दिए हैं आलू और गोभी के टुकड़े और आप ये देख सकते हैं कि मैंने इसके कितने बड़े पीसेस में इसे कट किया है, क्योंकि हम इसे प्रेशर कुकर में बना रहे हैं तो ये बहुत जल्दी सॉफ्ट हो जाएँगे, इसलिए आपको इसके बड़े पीसेस लेने हैं। तो अब हम इसे मीडियम फ्लेम पे तब तक कुक करेंगे जब तक कि इसका कलर थोड़ा सुनहरा नहीं हो जाता। इस तरीके से जब हम सब्ज़ी को कुक करते हैं तो सब्ज़ी का टेस्ट बहुत ही बेहतरीन आता है। तो अब हम इसे जब तक ये सुनहरे नहीं हो जाते तब तक थोड़ा सा मीडियम फ्लेम पे कुक कर लेंगे। तो तीन से चार मिनट तक इन्हें मीडियम फ्लेम पे फ्राई कर लेने के बाद आप देखेंगे कि इनका कलर थोड़ा चेंज हो गया है, हल्की गोल्डन लेयर्स आनी स्टार्ट हो गई है इन पे। तो इस स्टेज में आप गैस का फ्लेम कर लें ऑफ और अब हम इन्हें निकाल करके साइड में रख लेंगे। तो प्रेशर कुकर में बचे हुए ऑयल में हमने तीन टेबलस्पून ऑयल ऐड कर दिया था और उसके बाद हमने यहाँ पर ऐड किया है एक तेज पत्ता, दो सूखी हुई लाल मिर्च हमने ऐड कर दी है। साथ में हम यहाँ पर ऐड कर रहे हैं थोड़ा सा जीरा और जीरा को ऐड कर देने के बाद हम यहाँ पर ऐड करने जा रहे हैं दो से तीन पिंच हींग के। ये हमने यहाँ पर ऐड किए हींग के। उसके बाद हमें जितने भी हमने ये स्पाइसेस यहाँ पे ऐड किए हैं, रेड चिली, जीरा, तेज पत्ता और हींग को इन्हें अच्छे से मिला लेना है, चला लें थोड़ा सा जब तक मिर्च का कलर चेंज नहीं हो जाता लो फ्लेम में। इसके बाद मैं यहाँ पर ऐड कर रही हूँ एक मीडियम साइज़ का प्याज बारीक कटा हुआ और प्याज को मीडियम फ्लेम पे अब हमें तब तक भूनना है जब तक इसका कलर हल्का गोल्डन नहीं हो जाता। और जैसे ही प्याज थोड़ा सा रंग चेंज करने लगे, हल्का सा गोल्डन हो जाए, हम उसमें ऐड करेंगे एक बड़ा चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट हम यहाँ पर ऐड कर देंगे। अदरक लहसुन के पेस्ट को प्याज के साथ हम यहाँ पर मीडियम फ्लेम पे थोड़ा सा चला लेंगे अब। तो प्याज को लहसुन और अदरक के साथ हल्का सा भून लेने के बाद हम इसमें ऐड करेंगे यहाँ पर दो मीडियम साइज़ के टमाटर हमने यहाँ पे कट कर लिए हैं बारीक। इन्हें ऐड कर लेंगे और साथ में थोड़ा सा हम यहाँ पर इन्हें मीडियम फ्लेम पे भून लेंगे। तो टमाटर को थोड़ा सा भून लेने के बाद अब मैं यहाँ पर ऐड कर रही हूँ डेढ़ टेबल स्पून धनिया पाउडर का। धनिया पाउडर को ऐड कर देने के बाद मैंने यहाँ पे ऐड किया है एक चौथाई चम्मच हल्दी पाउडर का।
इसके बाद मैं यहाँ पर ऐड कर रही हूँ one tablespoon red chilli powder का। रेड चिली पाउडर आप अपने अंदाजे से डालिए, जितना तीखा आपको पसंद हो आप उसी हिसाब से ऐड करें। साथ में स्वादानुसार ऐड कर दिया है मैंने नमक यहाँ पर। और नमक को ऐड कर देने के बाद थोड़ा सा कलर के लिए मैं यहाँ पर ऐड कर रही हूँ कश्मीरी लाल मिर्च का पाउडर। अगर आपके पास ना हो तो आप स्किप कर सकते हैं। और मैंने यहाँ ऐड कर दिया है एक टेबल स्पून से थोड़ा सा कम हो तो आप हाफ टेबल स्पून ऐड कर दें। साथ में ऐड कर रही हूँ मैं यहाँ पर एक चौथाई चम्मच ब्लैक पेपर का या दो से तीन पिंच आप यहाँ पर काली मिर्च का पाउडर ऐड कर दें। और हाफ टेबल स्पून गरम मसाला मैंने यहाँ पे ऐड कर दिया है। और सारे मसालों को ऐड कर देने के बाद हम यहाँ पर इसको मीडियम टू लो फ्लेम में थोड़ा सा भून लेंगे। और जैसे ही मसालों में से ऑयल रिलीज़ होने लगे, ये देख सकते हैं आप ऑयल रिलीज़ होने लग गया है। इस स्टेज में हम यहाँ पर ऐड करेंगे सब्जियाँ जो हमने पहले से फ्राई करके रख ली थी। वो सब्जियाँ हम यहाँ पर ऐड करके इसे अच्छे से मसाले में कर लेंगे कोट और लगभग एक से दो मिनट के लिए मीडियम फ्लेम पे हम इसे भून लेंगे। और दो मिनट तक मसाले को भून लेने के बाद मैं यहाँ पर ऐड कर रही हूँ टू टेबलस्पून कसूरी मेथी के। कसूरी मेथी को ऐड कर देने के बाद हम इसे अच्छे से यहाँ पर मिला लेंगे। कसूरी मेथी से इसका टेस्ट बहुत अच्छा हो जाता है तो आप कसूरी मेथी इसमें ज़रूर ऐड करें। इसके बाद मैं यहाँ पर ऐड कर रही हूँ एक कप पानी का। अगर आप इसमें बहुत कम ग्रेवी चाहते हैं या इसे ड्राई खाना पसंद करते हैं तो आप हाफ़ कप पानी का यूज़ कीजिए, पर मुझे इसमें थोड़ी ग्रेवी पसंद है इसलिए मैंने यहाँ पे एक कप पानी का इस्तेमाल किया है। पानी को ऐड कर देने के बाद अब मैं प्रेशर कुकर का लिड लगा दूँगी यहाँ पर। और लिड लगा लेने के बाद हमें मीडियम फ्लेम पे एक सीटी आने तक सब्ज़ी को पकाना है। एक सीटी से ज़्यादा बिल्कुल नहीं पकाना है। मीडियम फ्लेम पे एक सीटी आ जाने के बाद आप गैस का फ्लेम कर दीजिए ऑफ। तो एक सीटी आने के बाद प्रेशर कुकर का प्रेशर रिलीज़ हो जाने के बाद सब्ज़ी हमारी यहाँ पर बनके तैयार हो चुकी है। और आखिर में हम यहाँ पर ऐड करेंगे हरा पत्ता धनिया का। धनिया पत्ती को ऐड कर देने के बाद सब्ज़ी यहाँ पर बिल्कुल तैयार है सर्व करने के लिए। और हमारी चटपटी मज़ेदार गोभी आलू की गर्मा गर्म सब्ज़ी यहाँ पर तैयार है। सर्व कीजिए आप इसे चपाती के साथ, चावल के साथ या पूरी के साथ। ये सबके साथ बहुत मज़ेदार लगती है। मुझे पूरा यकीन है कि आपको ये रेसिपी ज़रूर पसंद आएगी अगर आप इसे बनाएंगे। वीडियो अगर किसी भी रीज़न से अच्छा लगा हो इसे लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और इस वीडियो को शेयर कीजिएगा।